जय हिंद दोस्तों, अभी हम बात करने वाले हैं साउथ अफ्रीका वर्सेस बांग्लादेश के बीच में खेला जाएगा ICC men's T twenty world cup 2021 का आज का दिन का पहला मुकाबला, उसको लेके डिटेल्स में देख लेंगे। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। जैसे कि मैं सभी मैच से पहले बोलता हूँ कि आप सभी को एक चीज़ डिसाइड करना पड़ेगा कि विनिंग चांसेस ज़्यादा किसके हैं। तो शकीब अल हसन के इंजरी होने के बाद सबसे बड़ी अपडेट दे दूं कि शकीब अल हसन इस टूर्नामेंट से बाहर हो चुके हैं। तो उसके इंजरी होने के बाद मुझे अब ऐसा लग रहा है कि साउथ अफ्रीका टीम यहाँ से जो है तकरीबन 80% मैच निकाल लेगी। अगर शकीब अल हसन खेलता होता तो ये कॉम्बिनेशन मैं कम बोलता, यहाँ पे मैं बोलता कि आपको 60%, लेकिन उसके जाने के बाद ये चांसेस जो है वो 80 के आसपास चला गया है। वहीं बांग्लादेश को लेकर बात कर लेंगे तो इसके विनिंग चांसेस 20% के आसपास रहने वाला है। इस मैच में जो सबसे बड़ा प्रभाव कुछ छोड़ेगा तो वो है टॉस। जी हाँ दोस्तों, टॉस का इस मैच में बहुत ही बड़ा रोल रहने वाला है। अगर बांग्लादेश की पहले गेंदबाजी आती है तो इसके कुछ गेंदबाज को हम ट्राई करेंगे। अगर बांग्लादेश की पहले गेंदबाजी नहीं आती है तो फिर इसके ज़्यादातर हम बैट्समैन को ट्राई करके जाएंगे। उस कंडीशन में ऐसा आपको देखने को मिल सकता है कि बांग्लादेश बोर्ड पर खड़ा करे 130 के आसपास, वो साउथ अफ्रीका की टीम 130 रन जो है वो 3 से 4 विकेट खो के वो लक्ष्य हासिल कर ले। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि एडन मार्करम का रोल, अगर साउथ अफ्रीका की पहले बल्लेबाजी आती है तो मार्करम आपके लिए मस्ट पिक हो जाएंगे, यहाँ तक कि उसको कैप्टन वीसी भी आप ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर पहले बल्लेबाजी नहीं आती है फिर उस कंडीशन में आप चाहो तो आज मार्करम को ड्रॉप भी कर सकते हो। लेकिन ये बात याद रखना कि बांग्लादेश के पास जो है शुरुआती में नईम शेख और सौम्या सरकार, जो कि आज आपको दिख जाएंगे सौम्या सरकार वन डाउन बैटिंग करते हुए, वो दोनों लेफ्ट हैंडर हैं, तो हो सकता है कि मार्करम आपको शुरू में 2 से 3 ओवर का स्पेल डालते हुए नजर आज आ जाए। बाकी चलिए देख लेते हैं दोनों टीम का लास्ट मैच का स्कोर बोर्ड, फिर देख लेंगे दोस्तों स्क्वाड playing11 क्या रहने वाला है आज के मैच में, और then after हम लोग देखेंगे अपना dream11 का टीम। तो ये जो मैच खेला जाएगा वो खेला जाएगा अबू धाबी में दोस्तों, 30वां मैच है। इस पर हम क्लिक करते हैं, चलते हैं preview, आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा, मैंने सारा कुछ पढ़ लिया वो, और what to expect जो है ना पिच से आप क्या उम्मीद लगाते हो ये सब भी रीड कीजिएगा, ये आपके बहुत ही काम आने वाला है। टीम न्यूज़ भी बात कर लीजिएगा एक बार। बाकी चलिए हम प्रोबेबल 11 जो है बांग्लादेश का पहले देखते हैं। मोहम्मद नईम, इसके अलावा आपको दिख जाएंगे लिटन दास जो कि विकेट कीपिंग भी करते हुए नजर आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ से नूरुल हसन जो है मोस्ट प्रोबेबली ये मैच आपको नहीं खेलते हुए दिखाई दे जाएंगे। साथ में सौम्या सरकार हाईली टैलेंटेड बैट्समैन, और इनसे आप इस मैच में कुछ गेंदबाजी का भी उम्मीद लगा सकते हो। उसके अलावा दिख जाएंगे मुशफिकुर रहीम, महमूदुल्लाह, अफीफ हुसैन, मेहंदी हसन। साथ में हो सकता है कि शकीब की जगह पर शमीम को लिया जाए, या फिर अगर मान लो बांग्लादेश एक प्रॉपर गेंदबाज खिलवा लेता है, चाहे वो रुबेल हो चाहे वो नसून अहमद हो, तो मुझे लगता है कि उस कंडीशन में सरकार और महमूदुल्लाह आपको शायद स्पेल करते हुए ना दिखाई दे जाएं। इसके अलावा शरीफुल इस्लाम, तस्कीन अहमद और मुस्तफिजुर रहमान। उसके बाद अगर हम दोस्तों बात कर लेंगे तो आपको नज़र आ जाएंगे अफ्रीका की तरफ से जो आपको ओपनिंग करते दिखेंगे Quinton de Kock, Reeza Hendricks, Rassie van der Dussen, Temba Bavuma, Markram का बैटिंग पोजीशन काफ़ी नीचे, मिलर, ड्वेन प्रिटोरियस। देखो भाई प्रिटोरियस को लेकर मैं एक चीज़ बता दूं कि ये आपके लिए फर्स्ट इनिंग में जब अफ्रीका गेंदबाजी करेंगी उस टाइम आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। दिक्कतें क्या है कि आपको डालते दिखेंगे एक से दो ओवर ही, ठीक है, लेकिन वो एक ओवर डालेंगे सोलहवां या सत्रहवां ओवर, अगर उस ओवर में विकेट ले लेते हैं तो फिर इनको अठारहवां या उन्नीसवां मिल जाता है, अगर विकेट नहीं लेते हैं तो इनको फिर गेंदबाजी नहीं मिलेगा उन्नीसवां ओवर, और उस टाइम रबादा और नॉर्किया का भी स्पेल बचा होता है। तो दिक्कतें यही होती है कि ये एक दो ओवर आके अपना लास्ट में कर देते हैं और एक दो विकेट तीन विकेट ले लेते हैं। तो अगर आप रिस्क ले सकते हो तो प्रिटोरियस को अपने टीम से दूर कर लेना, लेकिन आपके अपोनेंट लेके आएंगे भाई। देखो अगर कोई चार ओवर गेंदबाजी करता है आप उसको नहीं लोगे, लेकिन अगर कोई एक से दो ओवर गेंदबाजी करता है उसको आप ट्राई करोगे तो वो जो एक दो ओवर है ना वो आपके चार ओवर से कम नहीं होंगे, क्योंकि डेथ में एक ओवर मैं हमेशा कहता हूँ कि वो दो ओवर के बराबर है। बट फिर भी अगर अफ्रीका की टीम सेकंड गेंदबाजी करेंगी तो आप लोग प्रिटोरियस से दूरी बना के चल सकते हो। तो दोस्तों प्रिटोरियस, रबाडा, महाराज, नॉर्किया और आपको दिख जाएंगे तबरेज शम्सी। आइए दोनों टीम का हम लास्ट मैच के लेके बात कर लें तो यहाँ पे बांग्लादेश का जो लास्ट मैच खेला गया है वो खेला गया था दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट, जो मैच बांग्लादेश की टीम जीतते जीतते हार गई, जहाँ पे वेस्ट इंडीज़ को यह इसने समझो कि एक टाइम लग रहा था कि वेस्ट इंडीज़ टीम एक सौ तक नहीं पहुंच पाएगी, उसके बाद दोस्तों ये टीम एक सौ बयालीस के आसपास पहुंच गई। रीजन था निकोलस पूरन और यहाँ से जेसन होल्डर। अगर हम गेंदबाजी की बात कर लें तो मेहदी हसन चार ओवर सत्ताईस रन दो विकेट, तस्कीन चार ओवर सत्रह रन जीरो विकेट, मुस्तफिजुर चार ओवर तैंतालीस रन दो विकेट, शरीफुल इस्लाम चार ओवर बीस रन दो विकेट, शकीब चार ओवर अट्ठाईस run zero wicket. Death bowler की बात कर लें तो आपको मुस्तफिजुर और शरीफुल दिख जाएंगे। कभी कभार मैंने देखा है कि तस्कीन अहमद भी अठारह उन्नीस बीस में से कोई एक ओवर डालते नजर आपको आ जाएंगे। बात करेंगे बल्लेबाजी में नईम सत्रह, साकिब नौ, लिटन दास चौवालीस, एक अच्छा बैटिंग कर रहा था पिछले मैच में और हमारे लिए गेम मतलब गेम चेंजर भी साबित हुआ था पिछले मैच में। सरकार सत्रह, मुशफिकुर रहीम आठ, महमूदुल्लाह इकतीस, अफीफ हुसैन दो। महमूदुल्लाह दोस्तों टेक्निकल साउंडेड बैटिंग कर रहा है और इसके बल्ले के बीच में बॉल आके लग रही है, इस बात को याद रखिएगा। वहीं अब चलिए हम बात कर लेते हैं लास्ट मैच जो खेला गया था अफ्रीका और श्रीलंका का। ये मैच दोस्तों वैसा ही बदला था जैसे मैंने आप लोगों को इससे पहले वेस्ट इंडीज़ और बांग्लादेश का बोला। ये मैच भी अफ्रीका की टीम हारते हारते जीत गई थी, जहाँ पे मेल लड़का दोस्तों बेहतरीन बल्लेबाजी रहा था। बात करेंगे गेंदबाजी में मार्करम दो ओवर आठ रन जीरो विकेट, ये आपको स्टार्टिंग में आज फिर बॉलिंग करते नजर आ जाएंगे। रबाडा तीन ओवर बत्तीस रन जीरो विकेट, नॉर्किया चार ओवर सत्ताईस रन दो विकेट, महाराज चार ओवर चौंतीस रन जीरो विकेट, शमसी चार में सत्रह रन तीन विकेट, प्रिटोरियस तीन ओवर सत्रह रन तीन विकेट। दोस्तों ये प्रिटोरियस जो गेंदबाजी डाला है ना रबाडा का एक ओवर, वो दोस्तों आपको शायद आज ना दिखे हो सकता है अगर विकेट पहला ओवर में उसको ना मिले तो। बात करेंगे डिकॉक की तरफ से, मीन्स अफ्रीका की तरफ से डिकॉक बारह, रिजा हेंड्रिक्स ग्यारह, वंडर डुसन सोलह, बेहतरीन बल्लेबाजी में कर रहे थे, टच में दिख रहे थे। बबूमा छियालीस, मार्करम उन्नीस, मिलर तेईस, प्रिटोरियस जीरो, रबाडा तेरह रन किए हुए थे। अब दोस्तों इधर से हम डेथ बॉलर की लेकर बात कर लें तो मैंने आप लोग को बता दिया है पहले से कि भाई प्रिटोरियस एक आपको दिखेंगे सोलह से बीस में, एक ओवर तो फिक्स रहता है, अगर उसमें अच्छा कर दिया तो इसको दूसरा ओवर भी मिलेगा, अदरवाइज दोस्तों एक ओवर पे इनको रोक दिया जाएगा। इसके अलावा दिख जाएंगे आपको डेथ में नॉर्किया और रबाडा। अब चलिए दोस्तों हम बात करते हैं dream11 team का।
मैं अभी बस एक नॉर्मल टीम बना रहा हूँ। आफ्टर टॉस मुझे दोस्तों का मालूम है कि मेरी टीम में आपको चेंजेस दिखेंगे, बांग्लादेश के कुछ गेंदबाज आएंगे अगर बांग्लादेश की पहले गेंदबाजी आती है तो। तो टॉस के बाद जो टीम में चेंजेस होगा उसका अपडेट्स मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ दोस्तों टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवाऊंगा। टेलीग्राम पर जुड़ने के लिए आप लोगों को छोटा सा काम करना है, इसी वीडियो के जाना है कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट के ऊपर दोस्तों क्लिक कर देना है। वहाँ पर दिख जाएंगे मेरे टेलीग्राम का लिंक, वहाँ पर क्लिक करके आपको टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना है या फिर आपको जाना है टेलीग्राम पर और सर्च कर लेना है कुछ ऐसा। वहाँ लिख दीजिएगा दोस्तों टेलीग्राम पे सर्चिंग बार में at the rate PRED RAJA one two three. जैसे आप ये सर्च कीजिएगा आपको एक चैनल दिख जाएगा तकरीबन सेवेंटी वन के वाला। इसी में आपको हज़ार दो हज़ार ऊपर नीचे होते रहता है, इसी में आप लोग को ज्वाइन होना है। बाकी सारे फेक चैनल है, फेक चैनल से आप लोग को बिल्कुल भी ज्वाइन होने की जरूरत नहीं है। जैसे आप इस चैनल पर जाओगे दोस्तों, आप यहाँ पे देखोगे सबसे टॉप में यहाँ पे आपको नीचे पहले दिख जाएगा ज्वाइन का ऑप्शन, इसके ऊपर क्लिक करके आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा। साथ में जब आप ऊपर दिखेगा तो आपको वो एप्लीकेशन दिख जाएंगे जहाँ पे आजकल मेरे इन्वेस्टमेंट होते हैं, इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। और अगर इनमें से कोई ऐप आपके पास ना हो तो जाकर डाउनलोड कर लीजिए, खेलना स्टार्ट कर दीजिए। साथ में आपको यहाँ पे दिखेगा एक्सचेंज ट्वेंटी टू का डिटेल्स वीडियो, इसके ऊपर दोस्तों क्लिक करके आप लोग देख सकते हो एक्सचेंज ट्वेंटी टू में बाय सेल मल्टी बैगर पिक कैसे करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आप अच्छा खासा रिटर्निंग भी निकाल सकते हो। नीचे आ जाओगे तो अगर आप फ्री टाइम रहते हो, आपको मान लो कोई काम उस टाइम नहीं है, तो आप लोग हेलो लूडो पे जाओ, लूडो खेलो थोड़ा बहुत और दिन के सौ दो सौ पाँच सौ हज़ार रुपये आराम से निकाल लो मिनिमम इन्वेस्टमेंट के साथ। यहाँ तक कि यहाँ पे एक रुपये से भी आप खेल सकते हो। अब विकेट कीपर सेक्शन में बात कर ले तो मैंने क्विंटन डिकॉक को प्रीफर किया हुआ है। इसके अलावा दोस्तों मैंने यहाँ से प्रीफर किया है बैटिंग सेक्शन में, यहाँ से मुशफिकुर रहीम को मैं लेना चाहता था लेकिन मेरे पास अभी क्रेडिट का इशू दिख जाएंगे। अगर आप बात करोगे तो लिटन दास को भी आप ट्राई कर सकते हो, या आपके लिए अच्छे खासे पिक हो जाएंगे, क्योंकि अब अगर बांग्लादेश पहले गेंदबाजी करती है तो आपको विकेट कीपिंग से भी कुछ पॉइंट निकाल के देंगे। अगर हम वही बैटिंग में बात करें, रहीम आपके लिए बेहतरीन पिक हो जाएंगे, लेकिन मेरा पहला पिक बनेगा राशि वंडर डुशन, दूसरा बनने वाला है नईम शेख। आप यहाँ से नईम शेख को ड्रॉप भी कर सकते हो क्योंकि इनके सामने होंगे कागिसो रबाडा, फिर नॉर्किया, तो शायद इनके लिए रन करना कहीं आसान ना हो। इसके बाद मैंने ट्राई किया सौम्या सरकार को, साथ में मैंने अपनी टीम में जगह दिया रिजा हेनरिक्स को। ऑलराउंडर सेक्शन जो कि मेरे लिए सबसे टफेस्ट सेक्शन है, इसको लेकर मैं आप लोगों को कुछ बोलना चाहूँगा कि भाई आपने स्टार्टर में सौम्या सरकार प्लस आपने लिया हुआ नईम शेख को, इसका मतलब है कि आप चाहोगे कि मार्करम को विकेट ना मिले, क्योंकि मार्करम लेगा किसका विकेट भाई, मार्करम को अगर गेंदबाजी में लाएगा बबूमा तो इसी दोनों विकेट के लिए, और आपने इस दोनों को पिक किया हुआ, इसका मतलब आपके लिए मार्करम उतने कारगर साबित नहीं होंगे। और अगर साउथ अफ्रीका की पहले बल्लेबाजी आती है तो नो डाउट आपकी टीम में मार्करम होगा तो होगा, लेकिन सेकंड बल्लेबाजी में हम ये रिस्क उठाने को तैयार हैं। तो फिलहाल मैंने अपनी टीम में मार्करम को जगह ना देते हुए ड्वेन प्रीटोरियस को जगह दिया हुआ है, क्योंकि मुझे हमेशा से लगता है कि ये डेथ में आके खलबली मचाने का काबिलियत रखता है। बात करेंगे इसके अलावा ऑलराउंडर में तो आप मेहदी हसन को ट्राई कर सकते हो, मेरी टीम में फिलहाल मेहदी हसन का जगह नहीं बन रहा है। इसके अलावा बात कर लेंगे तो मैंने बॉलिंग में नॉर्किया, रबाडा, इसके अलावा मैंने ट्राई किया तबरेज़ शम्सी को, साथ में मुस्तफिजुर रहमान को। अब देखो भाई मेरे टीम के कॉम्बिनेशन लगभग तय हो गए हैं। यहाँ से अगर बांग्लादेश की पहले गेंदबाजी आती है तो मैं शरीफुल इस्लाम को लेकर जाऊंगा और साथ में मैं उस कंडीशन में अपनी टीम से ड्रॉप कर दूंगा यहाँ से नईम शेख को।
और मैं लेकर चला जाऊंगा अपनी टीम में तस्कीन अहमद को, या फिर दोस्तों मैं यहाँ से ड्रॉप कर दूंगा सरकार को और लेकर चले जाऊंगा तस्कीन अहमद को, और साथ में मैं यहाँ से ले लूँगा अपनी टीम में महमूदुल्लाह को। तो ये मेरा आप लोग को टीम कुछ दिख जाएगा। इस कंडीशन में आपको ये दिखेंगे कि भाई मैं यहाँ से प्रिटोरियस को लेकर मार्करम को अपनी टीम में ट्राई कर लूँगा। ये आपको कब दिखेंगे, जब यहाँ से बांग्लादेश की पहले गेंदबाजी आएगी। रिपीट कर रहा हूँ, अगर बांग्लादेश की पहले गेंदबाजी आएगी तो मैं बांग्लादेश के गेंदबाज को ज़्यादा से ज़्यादा कवर करूँगा। अगर दोस्तों इनकी पहले बल्लेबाजी आती है तो मैं यहाँ से इन दो को ड्रॉप कर दूंगा, इस तस्कीन और शरीफुल को मैं लेकर जाऊँगा नईम शेख सरकार को, साथ में मैं यहाँ से ले लूँगा मार्करम का जगह प्रिटोरियस को। उस टाइम मेरा टीम कुछ ऐसा बन जाएगा, जो कि मैं फिलहाल यही टीम बनाकर चल रहा हूँ। बाकी टॉस के बाद देखेंगे जो चेंजेस होगा उसका अपडेट्स टेलीग्राम पर तो मिल ही जाएगा। कैप्टन वीसी को लेकर बात कर लें तो दोस्तों मैंने यहाँ से कैप्टनसी जो है फिलहाल दे रखी है। उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो भाई साहब किस बात की देरी है, अभी वीडियो को थोड़ा सा ऊपर कीजिए और लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। कैप्टनसी को लेकर बात कर ले तो कैप्टनसी मेरा फिलहाल है क्विंटन डी कॉक। बीसी जो मैंने फिलहाल दिए हुए हैं वो मैंने सोच रखे हैं इन तीन में से किसी एक को देने का, नॉर्किया, शम्सी या फिर कगिसो रबाडा। आप कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए कि भाई साहब इन तीनों में से किसको देना चाहिए, नॉर्किया को देना चाहिए, शम्सी को या फिर रबाडा को देना चाहिए। मैंने फिलहाल अपनी टीम का बीसी जो है वो नॉर्किया को दे रखे हैं, लेकिन आप लोग ये कमेंट जरूर कीजिएगा कि राजा भाई आपको इसको भी देना चाहिए, उसके पीछे रीज़न क्या है, ठीक है। ये मैं आप लोगों से कमेंट की उम्मीद करता हूं और मुझे लगता है कि आप लोग ये कमेंट जरूर करोगे, ठीक है। बाकी आप लोग जाइए एक्सचेंज ट्वेंटी टू पे बाय सेल और मल्टीबैगर पिक कीजिए अपने अकॉर्डिंग। अगर आप, आपके पास क्रिकेट का फोर्टी परसेंट नॉलेज है तो वहाँ से आप अच्छा खासा अमाउंट रिटर्न निकाल सकते हो। बाकी उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।